जय हिंद दोस्तों, welcome to DREAM SEWAK IAS online classes. आज है 16 जनवरी 2021 और परीक्षा फल जो है बिहार पुलिस मेंस का आ गया है। चलिए आइए उसको डिस्कस करते हैं, कितने कैंडिडेट जो हैं सेलेक्ट हुए हैं, कितने रिजेक्ट हुए हैं, क्या-क्या सिलेक्शन का जो है, क्या-क्या रीजन था जिससे कैंडिडेट जो है डिस्क्वालीफाई हो गए, ये सारी चीज़ों को जानेंगे। इसके अलावा हम लोग जो है कोटिवार कट ऑफ को जानने की कोशिश करेंगे। तो सब कुछ हम इस वीडियो के अंदर में जानेंगे। अगले चार पाँच मिनट तक आप बने रहिएगा। अगर आग, अगर आगे आप बिहार पुलिस का एग्ज़ाम देने वाले हो या bihar daroga का एग्ज़ाम देने वाले हो या ये आपके मेंस का रिजल्ट है, तो आप अगले चार पाँच मिनट तक बने रहिएगा। पूरी जानकारी मैं आपको यहाँ पर देने वाला हूँ, बस वीडियो में आपको बने रहना है अंत तक, है ना। और ये देखिए प्रभात खबर है सोलह जनवरी दो हज़ार इक्कीस का। चलिए आइए डिस्कशन करते हैं यहाँ पर रिजल्ट को हम लोग, है ना। तो देखिए विज्ञापन जो है हमारा एक दो हज़ार उन्नीस को आया था और ये परीक्षा फल आया हुआ है। कौन कौन सी पोस्ट के लिए यहाँ पर परीक्षा फल आया हुआ है, रिजल्ट आया है, तो हमारा जो है पुलिस सब इंस्पेक्टर के लिए, सर्जेंट के लिए, असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट जेल जिसमें डायरेक्ट रिक्रूटमेंट होना था उसके लिए, इसके अलावा असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट जेल है ना, एक्स सर्विसमैन के पदों के लिए मुख्य परीक्षा जो है आयोजित, आयोजित की गई थी और उनका ये परीक्षा फल है। कब ये मुख्य परीक्षा हुई थी, है ना। मुख्य परीक्षा की अगर बात करें तो इसके लिए जो है एडवर्टाइजमेंट वो इक्कीस आठ दो हज़ार उन्नीस को यानी इक्कीस अगस्त को हमारा एडवर्टाइजमेंट आया था। प्रारंभिक परीक्षा में पचास हज़ार बहत्तर विद्यार्थी जो हैं वो सेलेक्ट किए गए और इनको मुख्य परीक्षा देना था। और मुख्य परीक्षा जो है उनतीस नवंबर दो हज़ार इक्कीस को रविवार के दिन, है ना, पचास हज़ार बहत्तर विद्यार्थियों का लिया गया। जिसमें यहाँ पर चलिए आइए अब हम लोग जानते हैं किस तरह से जो है आप कौन-कौन से कैंडिडेट डिस्क्वालीफाई हुए, क्या-क्या कारण था डिस्क्वालीफाई होने का। तो यहाँ पर देखिए दो शिफ्ट में हुआ था, शिफ्ट वन और शिफ्ट टू, दो शिफ्ट में जो है पूरी तरह से ये एग्ज़ाम कंडक्ट की गई थी। तो यहाँ पर देखिए मैं आपको आपके लिए जूम कर रहा हूँ, है ना। यहाँ पर देखिए टोटल जो कैंडिडेट डिस्क्वालीफाई हुए थे उसके बारे में हम लोग यहाँ पर जानते हैं और नंबर ऑफ कैंडिडेट इस तरफ लिखा हुआ है। जितने कैंडिडेट का मेंस होना था वो थे पचास हज़ार बहत्तर और इसमें एब्सेंट दो हज़ार नवासी स्टूडेंट जो हैं वो हमारा एब्सेंट रह गए। और शिफ्ट टू में ये फाइव जो हैं वो प्रेजेंट नहीं हुए, शिफ्ट वन में हुए थे। और एक कैंडिडेट ऐसे थे जो शिफ्ट टू में जो है वो प्रेजेंट नहीं हो पाए और इन्होंने एफ आई आर भी किया था, है ना। तो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट जो दोनों शिफ्ट मिला करके क्या हुए प्रेजेंट रहे वो थे सैंतालीस हज़ार नौ सौ सतासी, यानी पचास हज़ार बहत्तर स्टूडेंट का मेंस होना था जिसमें सैंतालीस हज़ार नौ सौ सतासी विद्यार्थियों ने हिस्सा लिया, प्रेजेंट रहे। अब आते हैं हम लोग शिफ्ट टू पर चर्चा करते हैं। शिफ्ट टू में टोटल पचास हज़ार बहत्तर जितनी सीटें थी, है ना, मेंस के लिए इतने विद्यार्थियों को बुलाया गया था और टोटल एब्सेंट जो यहाँ पर रहे थे वो दो हज़ार अस्सी रहे थे, है ना।
और जो ऐसे विद्यार्थी जो शिफ्ट वन में नहीं थे, है ना, वो शिफ्ट टू में आए हुए थे, ऐसे विद्यार्थी जो हैं पाँच थे, इनको भी माइनस कर दिया जाए तो टोटल जो विद्यार्थी शिफ्ट वन शिफ्ट टू में थे वो हमारा सैंतालीस हज़ार नौ सौ सतासी थे। अब आते हैं हम लोग शिफ्ट वन में देखते हैं कैंडिडेट किस कारण से डिस्क्वालीफाई हुए। देखिए, रॉन्ग रोल नंबर डालने की वजह से, गलत रोल नंबर डालने की वजह से तीन सौ उनहत्तर विद्यार्थी जो हैं वो असफल रहे। तो ये गलती आप कभी भी नहीं कीजिएगा कि रोल नंबर जो है आपको बहुत सावधानी के साथ भरना है, वरना देखिए कितनी बड़ी संख्या है। इन लोगों ने पीटी तो पास कर लिया bihar daroga का, लेकिन गलत रोल नंबर डालने की वजह से तीन सौ उनहत्तर लोगों का मेंस नहीं हो पाया। बहुत दुख की बात है। और यहाँ पर देखिए कुछ विद्यार्थी हैं 289, ये रॉन्ग क्यूबी डालने के लिए जो है यहाँ पर क्वेश्चन जो नंबर होगा उसके लिए गलत डालने की वजह से ये जो है क्या हुए, डिस्क्वालीफाई हो गए। इसके अलावा हिंदी राइटिंग के लिए जो है दो डिस्क्वालीफाई हुए हैं और नो इंग्लिश राइटिंग के लिए जो है सत्रह डिस्क्वालीफाई यहाँ पर हुए हैं, है ना। इंग्लिश और हिंदी में नाम लिखने में ये चूक गए होंगे और कोई भी राइटिंग नो राइटिंग के लिए छः डिस्क्वालीफाई हुए हैं। इसके अलावा अटेंडेंस सीट पर साइन नहीं किया था, जी हाँ, पाँच लोग इतने मशगूल हो गए लिखने में कि अटेंडेंस सीट पर उन्होंने नाम ही नहीं लिखा था, अपना साइन ही नहीं किया था, जिसकी वजह से डिस्क्वालीफाई। इसके अलावा जो है यहाँ पर ओएमआर सीट पर 25 विद्यार्थियों ने साइन नहीं किया, जिसकी वजह से ये डिस्क्वालीफाई गए। तो अपनी गलती की वजह से टोटल 713 विद्यार्थी जो हैं पीटी तो पास किया, लेकिन मेंस में ये लोग डिस्क्वालीफाई हो गए, है ना। इनके नंबर का कोई मतलब नहीं बनता है, ये अपनी कारणों की वजह से डिस्क्वालीफाई हो गए। कैंडिडेट जो डिस्क्वालीफाई हुए थे उनका यहाँ पर डेटा दिया हुआ है। रॉन्ग रोल नंबर की वजह से देखिए 446 विद्यार्थी गलत रोल नंबर डालने की वजह से पीटी तो पास किया, लेकिन मेंस में ये लोग डिस्क्वालीफाई हो गए। इसके अलावा ये सारा रीजन है, यहाँ पर आप चाहें तो वीडियो को पॉज करके आप देख सकते हैं, है ना। इसके अलावा सिग्नेचर के लिए ओएमआर सीट पर सिग्नेचर नहीं किया था, इसके लिए छप्पन विद्यार्थी यहाँ पर क्या हुए, डिस्क्वालीफाई हो गए। सोशल मीडिया पर जो क्वेश्चन बुकलेट वायरल हुआ था इन लोगों का, है ना, ऐसे दो विद्यार्थी थे और इन पर एफआईआर भी किया गया है, इनको डिस्क्वालीफाई कर दिया गया है, है ना। तो आप कभी भी एग्जामिनेशन के दौरान एक तो मोबाइल नहीं लेके जाएं और मोबाइल लेकर के जाना ही नहीं चाहिए। अगर आप गए भी हैं तो कभी भी ये गलती ना करें। आप वहाँ से जो है जो क्वेश्चन आउट करते हो उसमें क्वेश्चन पेपर में ही बुकलेट क्वेश्चन नंबर रहता है, बुकलेट नंबर दिया रहता है और उससे आप पकड़ा जाओगे, फिर आपको क्या होगा कि आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा और मुकदमा आप पर अलग से चलेगा। अब आते हैं हम लोग शिफ्ट वन और शिफ्ट टू के अंदर में। यहाँ पर देखिए नंबर ऑफ कैंडिडेट जो डिस्क्वालीफाई हुए हैं शिफ्ट वन में छः सौ पैंसठ और शिफ्ट टू में जो है छः सौ उनहत्तर स्टूडेंट यहाँ पर डिस्क्वालीफाई हुए हैं। तो टोटल दोनों शिफ्ट मिला करके जो स्टूडेंट डिस्क्वालीफाई हुए हैं वो चौदह सौ बेरासी अपनी कारणों की वजह से ये लोग डिस्क्वालीफाई हुए हैं, है ना। तो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट जो अब रिजल्ट के लिए होगा वो कितने थे, सैंतालीस हज़ार नौ सौ सतासी ये प्रेजेंट हुए थे और चौदह सौ बेरासी अपनी कार अपनी गलती की वजह से डिस्क्वालीफाई हो गए। तो बच गए कितने, छियालीस हज़ार पाँच सौ पाँच विद्यार्थी जो हैं, इनका अब जो है यहाँ पर रिजल्ट चेक होना था कि ये बन पाएंगे या नहीं, इनका कट ऑफ जाएगा या नहीं जाएगा। बस इतने लोगों के बीच ही लड़ाई अब बाकी थी, है ना। अब देखिए पास जो हुए जिनका थर्टी परसेंट आया वो ऐसे थे छियालीस हज़ार तीन सौ अट्ठावन, लगभग एक सौ सैंतालीस विद्यार्थी जो है यहाँ पर फेल हो गए। तो अब बच गए कितने, जिनके बीच लड़ाई होनी है, जिनका जो है कि कट ऑफ में जिनके जिनके बीच टसल होने वाला है, जिनका रिजल्ट बनने वाला है, वो छियालीस हज़ार पाँच सौ पाँच विद्यार्थी बचे, इनके बीच अब रिजल्ट होने वाला था, है ना। अब देखिए यहाँ पर आते हैं सेकंड शिफ्ट जो हुआ था हमारा पेपर का, उसमें क्या क्या गलती हुई थी। सेकंड शिफ्ट के अंदर में देखिए यहाँ पर ये देखिए, ये हिंदी का पेपर था और हिंदी में एक सौ सैंतालीस विद्यार्थी फेल हो गए थे। तो आप ये चीज़ हमेशा ध्यान में रखिएगा, हिंदी को भी हल्के में नहीं लेना है। तीस परसेंट से कम नंबर लाए शिफ्ट टू के अंदर में बारह सौ सात स्टूडेंट, है ना, और ये सब के सब डिस्क्वालीफाई हो गए। अब जो बच गए वो हमारा छियालीस हज़ार तीन सौ अट्ठावन विद्यार्थी ही यहाँ पर बचे, ठीक है। टोटल पोस्ट जो आई हुई थी सब इंस्पेक्टर की उस समय की, चलिए रिकॉल कर लेते हैं। टोटल पोस्ट जो हमारा आया था वो कितना था, वो हमारा दो हज़ार बासठ था, जिसमें इकतालीस पोस्ट जो है वो रिजर्व था। इसके अलावा जनरल कैटेगरी के मेल के लिए आठ सौ पच्चीस और फीमेल के लिए दो सौ नवासी सीट थे, और जिनका ई डब्ल्यू एस था उनके लिए दो सौ सात मेल और बासठ जो है वो फीमेल के लिए थे। बाकी कैटेगरी का यहाँ लिखा हुआ है, चाहे तो आप पॉज करके इसको देख सकते हैं। ओके, चलिए आगे डिस्कशन करते हैं। यहाँ पर देखिए क्यों इतनी गहराई से डिस्कशन करना जरूरी है, क्योंकि आगे जो आने वाले एग्जाम्स हैं आपके, उसमें आप गलती नहीं करो, आप एग्जाम्स के पैटर्न को समझ सको, है ना, किस तरह से रिजल्ट प्रिपेयर होता है, ये सारी जानकारी आपको होना जरूरी है, तभी तो आप मन लगा के प्रिपेयर कर पाओगे, आपको सारा फंडा समझ में आएगा, है ना। यहाँ पर देखिए पुलिस सर्जेंट के लिए टोटल पोस्ट जो है वो दो सौ पंद्रह था और ये यहाँ पर कोटिवार दिया हुआ है, मैं आपके लिए जूम कर रहा हूँ, आप चाहें तो इसको स्क्रीनशॉट लेकर के यहाँ से देख सकते हैं। क्लियर है, चलिए आइए अब आगे चलते हैं हम लोग। यहाँ पर देखिए असिस्टेंट जो जेल डायरेक्टर थे उनके लिए टोटल पोस्ट थी कितनी, एक सौ पच्चीस पोस्ट यहाँ पर थी। अब आते हैं हम लोग जेल एक्स सर्विसमैन के लिए, यहाँ पर टोटल सीट जो है वो फोर्टी टू थी। कुछ इंपॉर्टेंट बात है जो मैं आपको बता दूं, जो एक्स सर्विसमैन जेल के लिए थे, है ना, इनका चार सौ तिरपन जो है लोगों को लिया गया है। Total number of pass candidate जो है चार सौ तिरपन है और इनका डायरेक्ट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, ठीक है। तो आप ये समझ जाइए एक्स सर्विसमैन के लिए पोस्ट कितनी है, एक्स सर्विसमैन के लिए पोस्ट है बयालीस और यहाँ पर टोटल कैंडिडेट लिए गए हैं चार सौ तिरपन। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद ओनली जो है फोर्टी टू लोगों को यहाँ पर सेलेक्ट किया जाएगा। आर्ट्स ऑफ फ्रीडम फाइटर के लिए जो टोटल सीट थी दो सौ इकहत्तर थी। अब जल्दी से चलिए आ जाते हैं हम लोग, है ना, सेलेक्टेड कैंडिडेट के डेटा के बारे में। टोटल कैंडिडेट जो सेलेक्ट हुआ है जनरल कैटेगरी से चार हज़ार एक सौ इकतीस कैंडिडेट, मेल और फीमेल जो हैं दो हज़ार बारह कैंडिडेट यहाँ पर सफल हुए हैं। तो टोटल जनरल कैटेगरी से छः हज़ार एक सौ तैंतालीस कैंडिडेट आए हैं ना। ई डब्ल्यू एस के से ग्यारह सौ सैंतालीस मेल और चार सौ तैंतीस फीमेल, टोटल जो है पंद्रह सौ अस्सी हैं। तो कुल मिलाकर के अगर हम यहाँ देखें, है ना, तो यहाँ पर जो हम देख पा रहे हैं पंद्रह हज़ार दो सौ इकतीस लोग जो हैं यहाँ पर सेलेक्ट होकर के आए हैं, जिसमें से मेल जो है 9,924 है और फीमेल जो है 5,307 है। अब आइए जल्दी से हम लोग वो सारे कैंडिडेट के बारे में जानते हैं जो सेलेक्ट नहीं हो पाए। जनरल कैटेगरी से 1502 मेल है ना, जिन्होंने पीटी तो पास किया था लेकिन मेंस में सेलेक्ट नहीं हो पाए, और फीमेल 955 जो है वो सेलेक्ट नहीं हो पाए। इस तरह से दो हज़ार चार सौ सत्तावन जनरल कैटेगरी से छट गए। तो कुल मिलाकर के जो डिस्क्वालीफाइड कैंडिडेट थे वो उनतीस हज़ार चार सौ सड़सठ थे और क्वालिफाइड ओनली पंद्रह हज़ार दो सौ इकतीस थे। यहाँ पर 33% का सिलेक्शन हुआ है और यहाँ पर 67.3% का जो है सिलेक्शन नहीं हुआ है। आइए जो हमारे लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है कट ऑफ के लिए उसको जानते हैं। तो यहाँ पर कोटिवार कट ऑफ दिया हुआ है, आप इसको गौर से देखें, है ना, और आपको स्किप नहीं करना है वीडियो को। यहाँ पर देखिए, समझने की कोशिश कीजिए, इस तरफ मार्क्स है और इस तरफ परसेंटेज है, है ना, कंफ्यूज नहीं होइएगा। 100 मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जाता है, 100 क्वेश्चन होते हैं जिसमें दो दो मार्क्स होते हैं, तो टोटल हो गए 200 मार्क्स। ये ध्यान में रखिएगा आप। 200 मार्क्स में जिनका इक्या एक सौ इक्यावन दशमलव छः, अगर वो जनरल कैटेगरी से हैं, एक सौ इक्यावन दशमलव छः लाया है तो उनका सिलेक्शन यहाँ पर हो गया है। फीमेल के लिए अब यहाँ पर देखिए, ये जनरल कैटेगरी के लोगों के लिए है। अब यहाँ पर देखिए परसेंटेज में बात करें तो जिनका पचहत्तर दशमलव आठ क्वेश्चन, पचहत्तर दशमलव आठ परसेंट क्वेश्चन सही हुआ है उनका सिलेक्शन हुआ है। अब यहाँ फीमेल के लिए देखते हैं, फीमेल के लिए जो मार्क्स गया हुआ है एक सौ तेईस दशमलव आठ मार्क्स गया हुआ है और परसेंटेज की बात करें तो इकसठ दशमलव नौ परसेंट है। वहीं ई डब्ल्यू एस के लिए जहां पर जनरल में एक सौ इक्यावन लाना था, ई डब्ल्यू एस को एक सौ बयालीस दशमलव आठ नंबर लाने पर यानी इकहत्तर दशमलव चार परसेंट लाने पर ई डब्ल्यू एस मेल के लिए उनका सिलेक्शन हो गया है। वहीं फीमेल की अगर बात करें तो एक सौ नौ नंबर लाना पड़ा है इनको और चौवन दशमलव पाँच परसेंट जो है यहाँ पर कट ऑफ गया है। आप चाहें तो एक बार वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं। उसी तरह से यहाँ पर E B C, S C, S T सब कुछ दिया हुआ है, ये चीज़ें आप चाहें तो देख सकते हैं। कुछ और इम्पोर्टेंट बात है जो मुझे आपको बतानी है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर बताया गया है कि जो भूतपूर्व सहायक अधीक्षक कारा हैं इनके चार सौ तिरपन लोगों का चयन किया गया है और इनका जो है आगे जो है सत्यापन किया जाएगा डॉक्यूमेंट का और उसके बाद जो है वो इनका सिलेक्शन ले लिया जाएगा। यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज़ देखिए, कब फिजिकल टेस्ट होने वाला है, फिजिकल एलिजिबिलिटी टेस्ट। जो लोग यहाँ पर मेंस पास किए हैं इनका टेस्ट जो होगा फिजिकल वो हमारा मार्च अप्रैल 2021 में होने वाला है। और विस्तृत जो रिजल्ट है, है ना, किनका किनका सिलेक्शन हुआ है वो आपको जो है वेबसाइट पर दिया जाएगा और उम्मीद ऐसी है कि आज जो है शाम तक वेबसाइट पर अपलोड कर दिया जाएगा। अगर अपलोड हो जाता है आज शाम तक तो एक वीडियो के माध्यम से मैं आपको दोबारा से यहाँ बताने की कोशिश करूँगा। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो ये था पूरी तरह से हम लोगों ने एक डिटेल्ड एनालिसिस किया बिहार SI है ना, दरोगा के एग्जाम्स के परीक्षा फल को कितने कैंडिडेट सेलेक्ट हुए, क्या-क्या कारणों के वजह से सेलेक्ट हुए। आई होप बहुत सारी जानकारी आपको मिली होगी और आने वाले एग्जाम्स में आप इस तरह की गलती नहीं करेंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में ग्रुप के साथ चैनल को शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें। इतनी सारी वीडियोस सिर्फ आपके लिए बन रहे हैं। Thank you so much, have a nice day, good luck.